अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope all of you are doing well. इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे Gandhi Jinnah Talks 1944 की, और ये जो चैप्टर है मैं यूनिट 2 से डिस्कस कर रही हूँ national book foundation class 9 से, जो कि आप डिफरेंट प्लेटफॉर्म के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर भी, 9 10th first year second year के क्लासेस के अंदर भी, अपने टेस्ट के लिए भी। So let's start with the discussion. So on seventeenth July 1944, 1944 के अंदर 17 जुलाई के अंदर Gandhi wrote a letter to Quaid Azam. Gandhi ने एक ख़त लिखा कायद आज़म को, expressing his desire to meet him, जिसमें उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि हम मिल लेते हैं एक दफ़ा, ठीक है। Gandhi Jinnah talks began on ninth September 1944, 9 सितंबर को ये टॉक्स शुरू हुई and lasted until twenty seventh September 1944 in Bombay, और कब तक नहीं, 27 सितंबर 1944 तक बम्बई में। Gandhi told Quaid Azam that he had come to meet him in personal capacity and not a representative of Indian National Congress. उन्होंने ये कहा कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ, गांधी ने कहा कायद आज़म से कि मैं आपसे इसलिए मिलना चाहता हूँ कि मैं एक पर्सनल कैपेसिटी के तौर पर मिलना चाहता हूँ, एक हमारे दरमियान में एक पर्सनल कैपेसिटी के तौर पर मैं मिलूँ, ना कि मैं इस तरह से मिलूँ कि मैं एक रिप्रेजेंटेटिव हूँ इंडियन नेशनल कांग्रेस का, एक पार्टी का रिप्रेजेंटेटिव हूँ। Quaid Azam express that the Muslim were a separate nation and they must be given a separate state. Quaid Azam ने कहा कि मुसलमान एक अलग मुल्क, सॉरी, एक अलग नेशन है, एक अलग कौम है और उनको एक अलग स्टेट, एक अलग मुल्क देना चाहिए। On the other hand Gandhi said that all Hindustan is were on one nation, ठीक है। उन्होंने कहा कि सारा हिंदुस्तान जो है वो एक ही नेशन है, एक ही कौम है, and the division of India would destroy the unity of India, कि अगर डिवाइड कर देंगे हिंदुस्तान को, सब कॉन्टिनेंट को, तो ये डिस्ट्रॉय कर देगा एक एकता वाली ताकत इंडिया के अंदर जो है। ऑन 27 सितंबर 1944 Gandhi Jinnah talks ended. Gandhi Jinnah जो टॉक्स थी वो ख़त्म हो गई। The talks failed due to Gandhi's unjust views that Hindustani were one nation. उनके जो एक नाइंसाफाना किस्म के पॉइंट ऑफ व्यू था गांधी का कि हिंदुस्तान जो है वो सिर्फ एक ही कौम है उसके अंदर, उसकी वजह से ये जो टॉक्स थी ये फेल हो गई, ठीक है। सो ये थी Gandhi Jinnah talks. That's all from my side. If you have any queries you can ask me in the comment section. Please like, subscribe and share my channel. Thank you so much.